हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab padhega india में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे Bihar daroga प्रारंभिक परीक्षा 2021 के लिए जो हम लोगों ने सुपरफास्ट रिवीजन सीरीज स्टार्ट कर रखा है, उस सीरीज में आज आगे बढ़ते हुए हम लोग देखेंगे Revision Set 32। इससे पहले ऑलरेडी इकतीस सेट जो है वो रिवीजन का अपलोडेड है। साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे सेट्स भी अपलोडेड हैं जो जिसमें चारों ऑप्शन को एक्सप्लेन कराया गया है, तो वो भी जाकर आप प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। आप लोगों को एग्जाम के मद्देनजर रखते हुए हम लोगों ने करंट अफेयर का भी सीरीज स्टार्ट कर रखा है, वो भी जाकर देखिए, वो आप लोगों के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है रावत भाटा परमाणु विद्युत गृह की स्थापना जो है वो किस वर्ष की गई थी? तो किया गया था कब? 1972 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 1972 में। और यह स्थित कहाँ है? यह जो है वो राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट कह रहा है कि छोमोरारी आर्द्र भूमि जो कि रामसर आर्द्र भूमि क्षेत्र के अंतर्गत आता है, यह किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो यह जो है वो जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जम्मू कश्मीर। वर्तमान में अगर बात करते हैं तो वर्तमान में रामसर आर्द्र भूमि के अंतर्गत भारत में बयालीस क्षेत्र आते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि विश्व आपदा नियंत्रण दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो विश्व आपदा नियंत्रण दिवस जो है वो तेरह अक्टूबर को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी तेरह अक्टूबर। अच्छा, अगर आप लोगों से पूछ दिया जाए कि राष्ट्रीय आपदा अधिनियम कौन से वर्ष पारित किया गया था, तब आपका आंसर हो जाएगा 2005 में पारित किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से कौन जो है वो प्राथमिक वायु प्रदूषक के उदाहरण है? तो प्राथमिक वायु प्रदूषक के उदाहरण कौन है? कार्बन मोनोऑक्साइड भी है, हाइड्रोकार्बन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। नेक्स्ट कह रहा है कि पारायुक्त पानी पीने से निम्न में से कौन सा रोग हो जाता है? तो जब जल में पारा की मात्रा अधिक हो जाती है तो मिनीमाता रोग होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी मिनीमाता रोग। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय मानक समय रेखा किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है, यह पूछ रहा है। यानी कि साढ़े बेरासी डिग्री जो पूर्वी देशांतर है वही तो है भारत का मानक समय रेखा, और यह जो है वो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ पांच राज्यों से होकर गुजरती है, यानी हिमाचल प्रदेश से नहीं गुजरती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी हिमाचल प्रदेश। आगे कह रहा है कि निम्न में से कौन जो है वो खरीफ फसल नहीं है, यह पूछ रहा है। तो खरीफ फसल कौन फसल होता है? जो जून जुलाई के समय बोया जाता है और अक्टूबर नवंबर के समय काट लिया जाता है। तो ज्वार है, अरहर है, मक्का है, लेकिन चना नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी चना जो है वो रबी खरीफ फसल नहीं है।
नेक्स्ट कह रहा है सर्वोदय योजना को किसने प्रस्तुत किया था? तो सर्वोदय योजना को 1950 में लोकनायक जयप्रकाश नारायण के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, जयप्रकाश नारायण के द्वारा। आगे कह रहा है कि कृषि लागत एवं मूल आयोग वर्ष में कितनी बार न्यूनतम समर्थन मूल्य लागू करती है? तो कृषि लागत और मूल आयोग जो है वो वर्ष में दो बार न्यूनतम समर्थन मूल्य लागू करती थी, एक बार रबी फसल के लिए और एक जो न्यूनतम समर्थन मूल्य होता है मतलब वो रबी और खरीफ दोनों फसलों पर लागू होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, दो बार। नेक्स्ट कह रहा है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना जो है वो किस समिति की सिफारिश पर किया गया था? तो यह 1975 में नरसिम्हन समिति की सिफारिश पर किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, नरसिम्हन समिति। नेक्स्ट है हमारा हैली राष्ट्रीय उद्यान के नाम से किस उद्यान को जाना जाता था? तो हैली राष्ट्रीय उद्यान के नाम से उत्तराखंड का जो सबसे प्रथम, उत्तराखंड का क्या भारत का ही जो सबसे प्रथम है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, उसको जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। ये ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान का पुराना नाम क्या था, तो हैली उद्यान था। नेक्स्ट कह रहा है कि बाब ऑब अल मंडप जो है वो किसे जोड़ती है? तो बॉब अल मंडप जो जल जलडमरू मध्य है वो लाल सागर और अरब सागर में स्थित अदन की खाड़ी को जोड़ती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, लाल सागर और अरब सागर। नेक्स्ट कह रहा है कि वायुमंडल में जिस ओजोन छिद्र का पता लगाया गया है वह कहाँ स्थित है? तो वह जो है वो आर्कटिका के ऊपर स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, अंटार्कटिका के ऊपर। नेक्स्ट कह रहा है कि पुच्छल तारे या धूमकेतु की पूंछ की दिशा सदैव किस तरह होती है? तो यह किस तरफ होती है? सूरज की ओर होती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, सूरज की ओर होती है, सॉरी सूरज से दूर होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सूरज से दूर होती है। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से कौन सा युग्म जो है वो सुमेलित नहीं है, यह पूछ रहा है आपसे। एटाना इटली सुमेलित है, एटाना हो गया, स्ट्रोम्बोली हो गया, ये सब सक्रिय ज्वालामुखी है इटली का। वो यहाँ कह रहा है कि फिर कह रहा है फ्यूजियामा जापान, ठीक है, फ्यूजियामा जापान का ये प्रस्तुत ज्वालामुखी है, ये भी सही है। फिर कह रहा है पोपा म्यांमार, पोपा म्यांमार भी सही है, ये म्यांमार का शांत ज्वालामुखी है। क्राकाटोआ मलेशिया, यह सही नहीं है क्योंकि क्राकाटोआ कहाँ है? इंडोनेशिया में है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि कोसियुसिको किस महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है? तो यह ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ऑस्ट्रेलिया। इसकी जो ऊंचाई है वो लगभग 2288 मीटर है।
नेक्स्ट कह रहा है कि भूगर्भिक क्रियाओं से बनी भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी वाली प्राकृतिक झील कौन है? तो वो है कौन? बुलर झील। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, बुलर झील। नेक्स्ट कह रहा है भारत में तांबा के उत्पादन में प्रथम राज्य कौन सा है? तो भारत में तांबा के उत्पादन में जो प्रथम राज्य है वो है मध्य प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मध्य प्रदेश। उसके बाद राजस्थान, उसके बाद फिर झारखंड। नेक्स्ट कह रहा है प्रायद्वीपीय भारत की सबसे दक्षिणी बिंदु जो कन्याकुमारी है, तो दक्षिणतम बिंदु कन्याकुमारी या केप कैमरिन है जो कि 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश है और तमिलनाडु राज्य में स्थित है जो कि भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित है। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सांगला घाटी स्थित है? तो सांगला घाटी हिमाचल प्रदेश में स्थित है जिसको कि बसपा घाटी के भी नाम से जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, Himachal Pradesh. Next कह रहा है निम्नलिखित में से किस दर्रे को भारत, चीन और म्यांमार का त्रिकोणीय संगम कहा जाता है? तो यह किसको कहा जाता है? दीफू दर्रा को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, दीफू दर्रा। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान का लक्ष्य उसके सभी नागरिकों के लिए सुनिश्चित करना है, सामाजिक तथा आर्थिक न्याय, बिल्कुल सही है। विचार तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, हाँ बिल्कुल सही है। अवसर की सामान्यता, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जी, उपयुक्त सभी जो हैं वो सही हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विषय जो है वो भारतीय संविधान की सातवीं अनु, सातवीं अनुसूची की सूची 3 समवर्ती सूची में शामिल है? तो कौन शामिल है? दंड प्रक्रिया ही समवर्ती सूची में शामिल है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, दंड प्रक्रिया जो है वो समवर्ती सूची में शामिल है। वहीं पुलिस, कारागार, लोक व्यवस्था, लोक स्वास्थ्य, ये सब जो है वो राज्य सूची का विषय है। नेक्स्ट कह रहा है कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग जो है वो केंद्र और राज्यों के मध्य वित्तीय संबंधों यानी कि फाइनेंशियल रिलेशन का विवरण प्रस्तुत करता है। तो यह कौन करता है? भाग 12 जो है वो वित्त संपत्ति, संविदाएं और बाद का बात करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। वहीं भाग 9 की बात करते हैं तो यह पंचायत से रिलेटेड है। भाग 10 की बात करते हैं तो अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र से है और भाग 11 का संबंध जो है वो संघ और राज्यों के मध्य संबंध से है। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन संसद तथा राज्य विधान पालिकाओं की विधायन शक्ति पर नियंत्रण लगाता है? तो यह कौन सा अनुच्छेद लगाता है? अनुच्छेद 245, क्योंकि अनुच्छेद 245 के तहत ही संसद भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र या उसके किसी भाग के लिए विधि बना सकेगी और किसी राज्य का विधानमंडल संपूर्ण राज्य या उसके किसी भाग के लिए विधि बना सकेगा। नेक्स्ट कह रहा है कि निन्यानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम जो है वो किससे संबंधित है? तो निन्यानवेवां संविधान संशोधन हुआ कब था? 2014 में, और इसके तहत राष्ट्रीय न्यायिक आयोग का गठन किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रीय न्यायिक आयोग का गठन किया गया था।
नेक्स्ट कह रहा है कि लोकसभा अध्यक्ष को कैसे हटाया जाता है? तो लोकसभा अध्यक्ष को लोकसभा के तत्कालीन समस्त सदस्यों के विशेष बहुमत से पारित संकल्प के द्वारा हटाया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। लेकिन याद रखिएगा चौदह दिन पूर्व इस आशय की सूचना देना आवश्यक है। नेक्स्ट कह रहा है कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा केंद्र एवं राज्यों के बीच विवाद को सुनने के लिए किस अनुच्छेद के तहत क्षेत्राधिकार का प्रयोग हुआ करता है? तो यह कौन से अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 131 के तहत। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 131 के तहत। नेक्स्ट कह रहा है कि आयरलैंड के संविधान से भारतीय संविधान में क्या लिया गया है? तो आयरलैंड के संविधान से भारत के राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत लिए गए हैं, सही है। राष्ट्रपति के निर्वाचन पद्धति भी लिया गया है और राज्यसभा के लिए सदस्यों का नामांकन भी लिया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट कह रहा है कि संविधान के किस भाग में सहकारी समितियों का उपबंध किया गया है? तो सहकारी समितियों का उपबंध जो है संविधान के भाग नौ ख में किया गया है, ठीक है। भाग नौ में क्या किया गया है? पंचायत, नौ के क में नगरपालिका और नौ के ख में सहकारी समिति। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है, यह पूछ रहा है। तो जाइलम एवं फ्लोएम जटिल अस्थायी ऊतक के उदाहरण है, बिल्कुल सही है। जाइलम एवं फ्लोएम जो है वो दोनों जटिल अस्थायी ऊतक के उदाहरण हैं। इन दोनों को संवहन ऊतक भी कहते हैं और ये मिलकर संवहन बंडल का निर्माण करते हैं। उसके बाद कह रहा है जाइमन और फ्लेम को संवहन ऊतक भी कहते हैं, हाँ बिल्कुल सही है। जाइलम के द्वारा क्या होता है? जाइलम के द्वारा ही पानी तथा खनिज लवण का ऊर्ध्वाधर संवहन होता है और फ्लोएम जो है वो पत्तियों से भोजन के पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, कथन एक और बी दोनों जो है वो सही है। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो सुमेलित नहीं है, यह पूछ रहा है, ठीक है। सर्पोटोलॉजी सर्पों का अध्ययन सही है। हर्पेटोलॉजी उभयचरों तथा सरीसृपों का अध्ययन सही है। एंटोमोलॉजी कीटों का अध्ययन बिल्कुल सही है। डर्मेटोलॉजी शारीरिक विकास में आने वाली असमानताओं का अध्ययन यह गलत है, क्योंकि डर्मेटोलॉजी जो है वो त्वचा और उसके रोगों का अध्ययन कहलाता है और शारीरिक विकास में आने वाली असमानताओं के अध्ययन को हम लोग टेरोटोलॉजी कहते हैं। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो अंडे देने वाले स्तनधारी जीव हैं? तो अंडे देने वाले स्तनधारी जीव कौन है? एकिडना भी है और प्लेटिपस भी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, बी और सी दोनों है। नेक्स्ट कह रहा है कि हमारे शरीर में अनुवांशिकता की इकाई को क्या कहते हैं? तो हमारे शरीर में अनुवांशिकता को इकाई को जीन कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, gene. Gene ही है जो जीवों के शरीर में अनुवांशिकता की मूलभूत इकाई है। नेक्स्ट कह रहा है कि मानव शरीर के पाचन का अधिकांश भाग जो है वो किस अंग में संपन्न होता है? तो मानव शरीर के पाचन का अधिकांश भाग जो है वो छोटी आंत में संपन्न होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, छोटी आंत। लेकिन याद रखिएगा कि भोजन का जो पाचन है वो मनुष्य के मुंह से प्रारंभ होकर बड़ी आंत तक चलता है।
नेक्स्ट कह रहा है कि भोजन के किस वर्ग में प्रति यूनिट कैलोरी की मात्रा जो है वो सर्वाधिक होती है? तो प्रति यूनिट कैलोरी की मात्रा जो है वो वसा में सर्वाधिक होती है, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन कम होने के कारण इसका ऑक्सीकरण जो है वो अधिक होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, वसा में। नेक्स्ट कह रहा है कि घाव को भरने में सहायक विटामिन कौन है? तो घाव को भरने में सहायक विटामिन है विटामिन सी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, vitamin C. इसकी कमी से क्या होता है? स्कर्वी रोग हो जाता है। और इसका रासायनिक नाम क्या है? इसका रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। नेक्स्ट कह रहा है कि मस्तिष्क का कौन सा भाग जो है वो ठंडा तथा गर्म को पहचानने का कार्य करता है? तो ठंडा तथा गर्म को पहचानने का कार्य कौन करता है? थैलमस करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, थैलमस। वही अगर सेरिब्रम का पूछ ले तो सेरिब्रम जो है वो स्मृति, इच्छा शक्ति, ऐच्छिक गतियों, ज्ञान वाणी और चिंतन का केंद्र होता है। सेरिबेलम का कार्य पूछ ले तो यह शरीर के संतुलन बनाए रखता है और साथ ही साथ ऐच्छिक पेशियों के संकुचन पर भी नियंत्रण करता है। और अगर हाइपोथैलेमस का कार्य पूछ ले तो वह भूख, प्यास, प्यार, घृणा ये सब का केंद्र होता है और साथ ही साथ रक्तदाब, जल के उपापचय, पसीना, गुस्सा, खुशी आदि का भी नियंत्रण करता है। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो सुमेलित नहीं है, यह पूछ रहा है आपसे। एक साइड विटामिन फंक सही है, एंटीजन लैंडस्टनर सही है। उसके बाद कह रहा है डीएनए संश्लेषण जेम्स वॉटसन तथा क्रिक, ये गलत है क्योंकि डीएनए की खोज जो है वो जेम्स वॉटसन तथा क्रिक के द्वारा किया गया है। डीएनए का संश्लेषण जो है वो कॉनबर्ग के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है कि मनुष्य में लिंग का निर्धारण किसके क्रोमोजोम पर निर्भर करता है? तो मनुष्य में लिंग निर्धारण जो है वो पुरुष के क्रोमोजोम्स पर निर्भर करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, पुरुष के क्रोमोसोम पर। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, यह पूछ रहा है। यदि किसी द्रव में घुलनशील पदार्थ मिलाया जाए तो द्रव का पृष्ठ तनाव बढ़ जाएगा, बिल्कुल सही है। कह रहा है यदि दूध से क्रीम को अलग कर दिया जाए तो दूध का घनत्व बढ़ जाएगा, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, एक तथा दो दोनों सही है। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से सबसे प्रबल अपचायक तत्व कौन सा है? तो सबसे प्रबल अपचायक तत्व कौन है? लिथियम। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, lithium. Lithium जो है वो सबसे कम घनत्व, सबसे हल्का, सबसे प्रबल अपचायक तत्व सब कौन है? लिथियम ही है। अगर लेकिन यही अगर आपसे पूछ ले कि सबसे प्रबल उपचायक कौन है, यहाँ अपचायक पूछा है, अगर उपचायक पूछ लेगा तब आपका आंसर हो जाएगा फ्लोरीन। नेक्स्ट कह रहा है कि रोल्ड गोल्ड मिश्र धातु के अवयव घटक कौन है? तो रोल्ड गोल्ड किसको? सी यू और ए एल को मिलाकर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सी यू और ए एल। नेक्स्ट कह रहा है आधुनिक आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर तत्व के आयनन ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो देखिए आधुनिक आवर्त सारणी में अगर तो हम लोग बाएं से दाएं जाते हैं तब तत्व के आयनन ऊर्जा पर जो होगा वो बढ़ेगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, बढ़ता है। वहीं अगर परमाणु का आकार पूछे तो वो घटता है, विद्युत धनात्मकता पूछे तो वो भी घटता है, फिर विद्युत ऋणात्मकता पूछे तब वो बढ़ता है। नेक्स्ट कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की खोज किसने किया था? तो इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की जो खोज है वो डी ब्रॉगली के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, de Broglie के द्वारा। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका पीएच मान जो है वो सबसे कम है। देखिए पीएच मान की अगर हम लोग बात करते हैं तो किसी विलयन की अम्लीयता और क्षारीयता को व्यक्त करने के लिए पीएच मापदंड का प्रयोग किया जाता है। पीएच का मान अगर सात से अधिक होने पर विलयन क्षारीय होता है और सात से कम होने पर विलयन अम्लीय होता है। नींबू की बात करते हैं तो नींबू का पीएच मान होता है 2.2। शराब की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका होता है 2.8। सिरका की अगर बात कीजिएगा तो इसका होगा 2.4 और अगर दूध की बात कीजिएगा तो इसका होगा 6.4। यहाँ पूछ रहा है आपका सबसे कम किसका है, तो सबसे कम किसका हो गया नींबू का। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा है कि जब दो सदृश या अदृश्य परमाणु अपनी बाह्यतम कक्षा के इलेक्ट्रॉनों को आपस में साझा करके संयोग करते हैं तब उनके बीच स्थित बंध को क्या कहा जाता है? तो उसके बीच स्थित बंध को क्या कहा जाता है? सहसंयोजी बंधन कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, सहसंयोजिक बंधन। नेक्स्ट है हमारा कि निम्न में से सर्वाधिक अभिक्रियाशील धातु तत्व कौन सा है? तो धातु की अगर अभिक्रियाशीलता का क्रम देखिएगा तो सबसे ऊपर क्या है? पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम, फिर मैग्नीशियम, फिर एल्युमिनियम, फिर जस्ता, फिर लोहा, फिर सीसा, फिर हाइड्रोजन और उसके नीचे फिर तांबा, पारा, चांदी और सोना। यहाँ आपसे पूछ रहा सबसे सर्वाधिक अभिक्रियाशील, तो सबसे आ, कौन होगा? पोटेशियम होगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पोटेशियम यानी कि के। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो सुमेलित है, यह पूछ रहा है। एक साइड भौतिक राशि दिए हुए हैं और एक साइड एसआई के मूल मात्रक दिए हुए हैं। द्रव्यमान का क्या होगा? द्रव्यमान का होगा किलोग्राम, यह सुमेलित नहीं है। वहीं समय का होगा सेकंड, तो यही सुमेलित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ताप का लिखा है सेंटीग्रेड, नहीं, ताप का होगा केल्विन। विद्युत धारा का लिखा है वोल्ट, विद्युत धारा का होगा एम्पियर। नेक्स्ट कह रहा है कि प्रक्षेप का प्रक्षेप को अधिकतम दूरी तक फेंकने के लिए उसे क्षैतिज से कितने कोण पर ऊपर प्रक्षेपित करना चाहिए? तो 45 डिग्री के कोण पर ऊपर प्रक्षेपित करना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 45 डिग्री। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से कौन जो है वो सही नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। घनत्व द्रव्यमान अपॉन में आयतन बिल्कुल सही है। अपेक्षित घनत्व वस्तु का घनत्व तथा जीरो डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व, ये गलत है क्योंकि यहाँ जीरो डिग्री सेल्सियस नहीं चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व होना चाहिए। कार्य बराबर बल इंटू विस्थापन सही है, शक्ति बराबर कार्य इंटू समय सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट कह रहा है कि सरल आवर्त गति करने वाला कण जब अपनी गति के अंत अंत बिंदुओं से गुजरता है तो तो क्या होता है? तो वेग जो है वो शून्य होगा, गतिज ऊर्जा शून्य होगी, उसका त्वरण जो है वो अधिकतम होगा और स्थितिज ऊर्जा जो है वो अधिकतम होगी। नेक्स्ट कह रहा है कि कान पर ध्वनि का प्रभाव जो है वो कितने समय तक रहता है? तो कान पर ध्वनि का प्रभाव जो है एक बटा दस सेकंड तक रहता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कह रहा है कि वायुमंडल जो है वो किस विधि के द्वारा गर्म होता है? तो वायुमंडल जो है वो संबंधन विधि के द्वारा गर्म होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। आप लोग मोड ऑफ हीट ट्रांसफर पढ़े होंगे, तीन होता है, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन। तो ये किसके द्वारा होता है? संवहन के द्वारा होता है, रेडिएशन के द्वारा होता है। नेक्स्ट कह रहा है कि दूरदृष्टि दोष के संबंध में निम्नलिखित में से कौन जो है वो सही है, यह पूछ रहा है। तो लेंस की गोलाई कम हो जाती है, बिल्कुल सही है। लेंस की फोकस दूरी बढ़ जाती है, सही है। लेंस की क्षमता घट जाती है और सभी सत्य हैं, तो ये बिल्कुल सही है, सभी ही सत्य हैं। और अगर हम लोग बात करते हैं दूरदृष्टि दोष के लिए, तो इसके निवारण के लिए हम लोग उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि तारकेश्वर आंदोलन निम्न में से किसके विरुद्ध था? तो तारकेश्वर आंदोलन जो है वो बंगाल में 1924 में शिव मंदिर में हुए भ्रष्टाचार के विरुद्ध एक आंदोलन था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, मंदिरों में भ्रष्टाचार के विरुद्ध में। नेक्स्ट कह रहा है डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना जो है वो किसने किया था? तो डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना जो है वो अठारह सौ चौरासी में बाल गंगाधर तिलक के द्वारा महाराष्ट्र में किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा अठारह सौ चौरासी में और महाराष्ट्र के पुणे में। नेक्स्ट कह रहा है कि किसने हितोपदेश का फारसी में अनुवाद किया था? तो किसने किया था? ताजुल माली ने किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ताजुल माली ने किया था। नेक्स्ट कह रहा है कि करनाल का युद्ध कब हुआ था? तो करनाल का युद्ध हुआ था कब? 1739 में, जिसमें नादिर शाह जो था वो मोहम्मद शाह को पराजित किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 1739 में। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो स्थापना कब हुई थी? 1885 में, और उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? ग्लैडस्टोन। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है कि भील विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो भील विद्रोह जो है वो पश्चिमी घाट पर 1825 से लेकर 1831 में हुआ था और जिसका नेतृत्व जो है वो सेवाराम के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सेवाराम ने किया था। नेक्स्ट कह रहा है स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? तो भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक जो है वो लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। और लॉर्ड रिपन, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और लॉर्ड रिपन का टेन्योर कब से कब था? 1880 से लेकर अठारह सौ चौरासी तक।
नेक्स्ट कह रहा है अलबर्दी खां के मृत्यु के पश्चात बंगाल का नवाब कौन बना? तो अलबर्दी खां बंगाल का नवाब कब से कब था? 1740 से लेकर 1756 तक, और उसके मृत्यु के बाद 1756 में सिराजुद्दौला जो है वो नवाब बना। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Sirajuddaula. Next कह रहा है कि शुद्ध द्वैतावाद के प्रतिपादक कौन थे? तो शुद्ध द्वैतावाद दर्शन के प्रतिपादक थे बल्लभाचार्य। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Vallabhacharya. Next कह रहा है कि सलेखना पद्धति द्वारा किसने अपना प्राण त्याग दिया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने दिया था। देखिए जब उसके जीवन का जो अंतिम समय था चंद्रगुप्त मौर्य का, वो उसी टाइम उसने जो जैन सन्यासी था भद्रबाहु उससे शिक्षा लिया था और सलेखना पद्धति के द्वारा अपने प्राण को त्याग दिया था। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से कौन जो है वो वेदांग नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। तो यहाँ पे वेदांग कौन नहीं होगा? वेदांग नहीं होगा विज्ञान। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। वेदांग की संख्या कितनी है? छः है। और वो छः है क्या? शिक्षा है, छंद है, ज्योतिष है, कल्प है, व्याकरण है और निरुक्त है। विज्ञान नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी विज्ञान। नेक्स्ट कह रहा है गुलरुखी नाम से कौन सा सुल्तान जो है वो फारसी भाषाओं में कविताएं लिखता था? तो गुलसिक गुलरुखी नाम से कौन लिखता था? सिकंदर लोदी लिखता था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B Sikandar Lodi. Sikandar Lodi जो था वो 1504 में आगरा शहर की भी स्थापना किया था। नेक्स्ट कह रहा है कि शिवाजी का जन्म कब हुआ था तथा उन्होंने छत्रपति की उपाधि कब ली थी? तो शिवाजी का जन्म कब हुआ था? 1627 में, और छत्रपति की उपाधि लिए थे उन्हें 1674 में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि केंद्र सरकार के तीनों कृषि कानून को रद्द करने वाला पहला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन बन गया है? तो वो बना है पंजाब। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A Punjab. Next कह रहा है भारत और ब्रिटेन के मध्य किस नाम से संयुक्त युद्धाभ्यास का आयोजन फरवरी 2020 में किया गया? तो संयुक्त युद्धाभ्यास का आयोजन फरवरी 2020 में भारत और ब्रिटेन के बीच अजय वॉरियर के नाम से किया गया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B Ajay warrior. यह पांचवा संयुक्त सेनाभ्यास था। नेक्स्ट कह रहा है कि किस राज्य ने गोधन न्याय योजना चलाने की घोषणा की है? गोधन न्याय योजना जो है वो छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा शुरू किया गया है और इस योजना के माध्यम से पशुपालन को बढ़ावा देने के साथ साथ कृषि लागत में कमी और भूमि की उर्वरक शक्ति में बढ़ोतरी करना है। नेक्स्ट कह रहा है कि किस राज्य के कंधमाल हल्दी को जीआई प्रमाण पत्र दिया गया है? तो कंधमाल हल्दी कहाँ का है? उड़ीसा का है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी उड़ीसा का। जीआई टैग का जो पंजीकरण होता है वो 10 वर्षों के लिए मान्य होता है। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है वो नई औद्योगिक नीति 2020 की घोषणा की है? तो नई औद्योगिक नीति 2020 की घोषणा कौन किया है? गुजरात सरकार ने। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी गुजरात सरकार ने। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से किस अभिनेता को पेटा इंडिया ने पर्सन ऑफ द ईयर 2020 चुना है? तो यह किनको चुना गया है? जॉन अब्राहम को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B John Abraham.
नेक्स्ट कह रहा है कि कृषि भूमि को लीज या पट्टे पर देने की नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो वो बना है उत्तराखंड। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड। और यह जो है वो 30 एकड़ कृषि भूमि जो है भी कोई भी एनजीओ जो है या कोई व्यक्ति या कोई संस्था जो है वो कृषि भूमि पट्टे पर ले सकती है और इसके एवज में किसानों को भूमि का किराया दिया जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है कि बजट 2020-21 के तहत कितने राज्यों में पुरातात्विक स्थलों के संग्रहालय को विकसित किया जाएगा? तो यह कितने राज्यों में किया जाएगा? पांच राज्यों में किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पांच राज्य। और वो पांच राज्य है हरियाणा, उत्तर प्रदेश, असम, गुजरात और तमिलनाडु। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय रेलवे ने खुद का पहल पहला कचरा से ऊर्जा उत्पादन संयंत्र की स्थापना कहाँ की है? तो यह कहाँ किया है? उड़ीसा भुवनेश्वर में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए उड़ीसा में। नेक्स्ट कह रहा भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार बिहार में सर्वाधिक वनावरण वाला जिला कौन है? तो बिहार में सर्वाधिक वनावरण वाला जिला कौन है? भभुआ, जो कि कैमूर। और दूसरे नंबर पे है कौन? दूसरे नंबर पे पश्चिम चंपारण और तीसरे नंबर पे रोहतास। नेक्स्ट कह रहा है एक जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री ने कितने राज्यों में लाइट हाउस परियोजना की आधारशिला रखी है? तो लाइट हाउस परियोजना की आधारशिला जो है वो छः राज्यों में रखा गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, छः राज्यों में रखा गया है। नेक्स्ट कह रहा है ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 के महिला एकल के विजेता कौन है? यहाँ ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 पूछ रहा है आपसे। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 के महिला एकल के विजेता हैं सोफिया केनिन, ठीक है, जो कि अमेरिका के हैं, ठीक है। वही लेकिन अगर ऑस्ट्रेलिया ओपन 2021 पूछ दे तब उसकी विजेता कौन है? नाओमी ओसाका, जो कि जापान की हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि क्यू कोड लगाने वाला देश का पहला नेशनल पार्क यानी वन विहार जो है वो किस राज्य में है? तो क्यू आर कोड है यहाँ पे, तो क्यू आर कोड लगाने वाला देश का पहला नेशनल पार्क जो है वो मध्य प्रदेश में है, ठीक है, वन विहार जो है मध्य प्रदेश में है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Madhya Pradesh. Next कह रहा है कि जंगली जानवरों की प्रवासी प्रजातियों पर सम्मेलन C M S COP thirteen का आयोजन कहाँ किया गया? तो आयोजन इसका जो है वो गुजरात में किया गया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए गुजरात। गुजरात के मुख्यमंत्री का नाम है विजय रूपानी। नेक्स्ट कह रहा है देश का पहला ऑनलाइन कचरा विनियम कार्यक्रम जो है वो किस राज्य में शुरू किया गया है? तो यह कहाँ शुरू किया गया है? यह किया गया है आंध्र प्रदेश में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट कह रहा है हाल ही में चर्चा में रहा भातभूत परियोजना जो है वो किस नदी पर निर्माण किया जा रहा है? तो भातभूत परियोजना जो है वो नर्मदा नदी पर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए नर्मदा नदी पर किया जा रहा है। नेक्स्ट कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? 21 जून को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 21 जून को। नेक्स्ट कह रहा है कि किड्स राइट इंडेक्स 2020 में कौन सा देश जो है वो शीर्ष स्थान पर रहा है? तो किड्स राइट्स इंडेक्स में प्रथम स्थान पर आइसलैंड था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी आइसलैंड। और इसमें भारत का रैंक कितना था? इसमें भारत का रैंक था 113।
नेक्स्ट कह रहा पुस्तक द एंड गेम के लेखक कौन है? तो पुस्तक द एंड गेम पुस्तक के लेखक हैं एम हुसैन जैदी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A Hussain Zaidi. Next कह रहा है संयुक्त राष्ट्र संघ के न्यूयॉर्क स्थित मुख्यालय में भारत का अस्थायी प्रतिनिधि किसे नियुक्त किया गया है? तो यह किसको नियुक्त किया गया है? टी एस त्रिमूर्ति को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B T S Tirumurti को। अच्छा, यहाँ पूछ रहा है देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ के न्यूयॉर्क स्थित मुख्यालय में, न्यूयॉर्क स्थित मुख्यालय में पूछेगा तब टी एस मूर्ति हो जाएगा, और अगर जिनेवा स्थित कार्यालय में पूछेगा तब आपका आंसर हो जाएगा इंद्रमणि पांडे। नेक्स्ट कह रहा है लेबनान के नए प्रधानमंत्री हाल ही में कौन नियुक्त हुए हैं? तो लेबनान के नए प्रधानमंत्री साद अल हरीरी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Saad al Hariri. Lebanon की राजधानी कहाँ है? लेबनान की राजधानी है बेरूत। नेक्स्ट कह रहा है कि सड़क दुर्घटना रिपोर्ट 2020 के अनुसार सबसे ज़्यादा सड़क दुर्घटना कहाँ हुई है? तो यह कहाँ हुई है सबसे ज़्यादा? हुआ है तमिलनाडु में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु। अच्छा देखिए यहाँ पूछ रहा सबसे ज़्यादा सड़क दुर्घटना कहाँ हुआ है, तब तमिलनाडु। अगर पूछ देगा कि सबसे ज़्यादा सड़क दुर्घटना से मौत कहाँ हुई है तब आपका आंसर उत्तर प्रदेश होगा। नेक्स्ट कह रहा है कि सौरभ चौधरी का संबंध जो है वो किस खेल से है? तो सौरभ चौधरी का संबंध जो है वो शूटिंग से है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी शूटिंग से। इनको 2020 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट कह रहा है अक्टूबर 2020 में सूचना और संचार क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो भारत जो है वो जापान के साथ किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जापान के साथ। नेक्स्ट कह रहा है कि सूचना एवं प्रसार प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत ने किस देश के साथ 15 जनवरी 2021 को समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो यह किसके साथ किया है? यह भी जापान के साथ किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी जापान के साथ। नेक्स्ट कह रहा है बारह तेरह जनवरी 2021 को किस नाम से समुद्र तटीय रक्षा अभ्यास का आयोजन किया गया है? तो समुद्र तटीय रक्षा अभ्यास का आयोजन जो है वो सी विजिल नाम से किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D sea vigil. Next कह रहा है जनवरी 2021 के विद्युत मंत्रालय के प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार भारत 2030 तक कितना गीगावाट तक अक्षय ऊर्जा जो है वो उत्पादन करने का लक्ष्य रखा है? तो यह कितना गीगावाट तक रखा है? यह रखा है 450 गीगावाट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 450 गीगावाट। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.